हेलो दोस्तों, आप लोग का sd tech में स्वागत है। आज मैं आप लोग का क्लास टेंथ का इंग्लिश मीडियम का जो इंग्लिश का पेपर किस तरीके से आएगा, कितने नंबर का आएगा, किस कौन से पैटर्न से आएगा, वो सब मैं इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा। देखोगे update format, board activities, sheet with guidance and explain, अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करके बताया हुआ है किस तरीके से आप लोग का पेपर आएगा बोर्ड का क्लास टेंथ का इंग्लिश मीडियम का। देखोगे इस तरीके से पहला सेक्शन जो रहेगा आप लोग का सेक्शन वाइज रहेगा, उसमें आप लोग का सेक्शन पहले में आप लोग का दस नंबर का रहेगा। उसमें देखोगे क्या क्या रहेगा उसको मैं आप लोग को दिखा देता हूँ, आप लोग अच्छे तरीके से कर लेना। ये सब आप लोग के पेपर में इस तरीके से आप लोग को क्वेश्चन रहेंगे। देखोगे इस तरीके से पहला सेक्शन दस नंबर का रहेगा, देखोगे उसमें क्या क्या है। ये सब पहले ही सेक्शन का है दस नंबर का। अब आता है ये section number two. Section two में क्या रहेगा, टेक्सुअल पैसेज रहेंगे, जो पैसेज के पैसेज से आप लोग का ग्रामर रहेगा, सब कुछ आप लोग का पैसेज के हिसाब से ही रहेगा। पैसेज जो भी टेक्स्ट बुक में आप लोग का रहेगा। ये भी आप लोग का दस नंबर का सेक्शन टू भी दस नंबर का रहेगा। इसमें टेक्सुअल पैसेज रहेगा, टेक्स्ट बुक से आप लोग का पैसेज रहेगा, उसमें से आप लोग को देख के करना रहेगा, क्वेश्चन आंसर ढूंढ के, या ग्रामर रहेगा, कुछ भी रहेगा तो टेक्स्ट बुक से ही आएगा। देखोगे ये आप लोग का पूरा जितना मैं दिखा रहा हूँ ये सब आप लोग के बुक का है। इसमें देखोगे क्वेश्चन नंबर दूसरे में बी भी दिया है, वो भी टेक्सुअल पैसेज ही है। आप लोग इस तरीके से इसमें देखो कॉम्प्लेक्स फैक्चुअल फैक्चुअल दिया है, ये सब उसी में है, ग्रामर में ही है। किस तरीके से रहेगा अब मैं और बताता हूँ क्या आ सकता है। क्वेश्चन नंबर जो उसमें तीसरा है सेक्शन थ्री का, उसमें आप लोग का पोएम के थ्रू आता है। जो पोएम आप लोग का रहता है उसमें से आप लोग का पोएम दिया रहेगा, उसको अच्छे तरीके से आप लोग करना रहेगा। देखोगे आप लोग आप लोग वीडियो अच्छे तरीके से देखोगे तो आप लोग को अच्छे तरीके से समझ में आएगा। आप लोग अच्छे तरीके से, क्योंकि इस पूरा अच्छे तरीके से मैं अच्छे तरीके से बताता तो आप लोग को पूरा बहुत टाइम जाता है, इसके लिए मैं इस तरीके से दिखा दे रहा हूँ। आप लोग इसको अच्छे तरीके से अपने तरीके से इसको कर लेना अच्छे तरीके से पढ़ के। अब इसमें सेक्शन नंबर फोर आ गया इंग्लिश का, ये सेक्शन नंबर फोर। इसमें देखोगे आप लोग क्वेश्चन नंबर जो फोर है ये भी ये आप लोग का बुक का नहीं रहेगा, नॉन टेक्सुअल पैसेज रहेगा। ये भी दस नंबर के लिए आएगा ए, और इसमें बी दो दिया रहेगा आप लोग का, और जो दूसरा वाला रहेगा पाँच नंबर के लिए रहेगा, उसमें भी आप लोग को इस तरीके से दिया रहेगा। अब आता है section number five. Section number five में आप लोग का लेटर रहेगा। लेटर राइटिंग, आप लोग लेटर राइटिंग अच्छे तरीके से करके जाना, क्योंकि ये पाँच नंबर के लिए आप लोग का बोर्ड में पूछा जाएगा।
और लेटर और राइटिंग आप लोग को फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों दिया रहेगा। इसमें सब्जेक्ट भी दिया रहेगा, किस किस पे लिखना और किस पे आप लोग को कौन सा नंबर डालना है, डेट डालना है, सब कुछ आप लोग को दिया रहेगा फॉर्मल और इनफॉर्मल का। इधर देखोगे एक दिया है इंफॉर्मेशन ट्रांसफर पाँच नंबर के लिए देगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में वर्बल और नॉन वर्बल देगा और वर, नॉन वर्बल से वर्बल बनाने के लिए देगा। ये भी आप लोग का पाँच नंबर में ही रहता है। इसको आप लोग अच्छे तरीके से करके जाना, क्योंकि ये पेपर पैटर्न आप लोग का बोर्ड का है, महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड की तरफ से आया है, उसी को मैं आप लोग को बता रहा हूँ। ये क्वेश्चन नंबर छठवें का बी है, इसमें पाँच नंबर के लिए इस तरीके से आप लोग को पूछेगा। आप लोग इसको भी अच्छे तरीके से देख लो और इसको अच्छे तरीके से करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि आप लोगों के पास टाइम नहीं है। इसके लिए आप लोग जितना हो सकता है उतना पढ़ाई में फोकस करो, क्योंकि स्टडी जितना करोगे उतना आप लोग का अच्छा नंबर कैरी कर सकते हो। इसमें देखोगे आप आगे आप लोग का सेक्शन नंबर पांचवा दिया है, उसमें आप लोग का किस तरीके से क्वेश्चन आएगा उसको आप लोग ध्यान से देख लो। पाँच नंबर के लिए रहता है। एक ए टू है, उसी का news report based give the headlines कुछ दिया गया, उसके पास इस इस तरीके से करना। उसका नीचे देखोगे एक क्वेश्चन दिया नरेटिंग का, इसको एक्सपीरियंस करना है, मतलब अच्छे तरीके से इसको बताना है, डेवलपिंग कैसे होता है, स्टोरी को अच्छे तरीके से करना है। ये पाँच नंबर के लिए रहेगा। ये पूरा आप लोग को मैं महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड की तरफ से जो न्यू पैटर्न पेपर आया था टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का इंग्लिश का, वो मैं आप लोग को बता दिया अस्सी नंबर का किस तरीके से आप लोग को आएगा। अगर इस चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना, जिससे इसी तरीके से नॉलेजेबल वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे। Thank you all my friend. इसको अच्छे तरीके से आप लोग कर लो।